Hello everyone, welcome to my channel Ravi Chandra UPSC CSE। देखिए आज हम करंट अफेयर्स JULY के सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे, सेकंड पार्ट है। और कल एक दो दिन के बाद मैं लाऊंगा इसके करंट अफेयर्स के सीरीज़ को, क्योंकि एक से सात JULY के जो भी करंट अफेयर्स है वो मैक्सिमम कवर हो चुके हैं, तो बचे हुए जो भी होंगे मैं अगले पार्ट में लेकर आऊँगा, पर दो तीन दिन के बाद। अभी इसके बीच में मैं कुछ इंडेक्सेस कराऊंगा आपको, कुछ रिसेंट अपॉइंटमेंट्स कराऊंगा मैं आपको जो करंट अफेयर्स में हैं, और कुछ इन्वायरमेंट के जो इंपॉर्टेंट कन्वेंशंस रहे हैं उसके ऊपर एक बार स्टैटिक जीके के रूप में पार्ट लेकर आऊँगा मैं। सो इंडेक्सेस और रिसेंट अपॉइंटमेंट्स के वीडियो जो भी आएंगे वो बहुत जल्दी एक दो दिन में आ जाएंगे आपके पास। सो कंटिन्यू करते हैं करंट अफेयर्स सीरीज़ के पार्ट 2 को, JULY के करंट अफेयर्स के सीरीज़ को, और स्टार्ट करते हैं और ट्राई करेंगे समझने के फैक्ट्स के साथ साथ कुछ क्वेश्चंस जो भी बहुत ज़्यादा, देखिए इस पार्ट में मैंने ट्राई करा है कि बहुत ज़्यादा आपको यूपीएससी लेवल के जो एक्सट्रीम यूपीएससी लेवल के क्वेश्चंस होते हैं जो आते हैं वो मैं कराऊँ आपको, है ना, क्योंकि दोज क्वेश्चंस जो यूपीएससी पूछ सकते हैं, I just want to focus on that specifically related to UPSC exam. So जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट होने वाला है पार्ट 2, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। This is me Ravi Chandra UPSC CSE, जहाँ पे आपको daily current affairs updates and all important Hindu PIB and जहाँ से भी सोर्सेज है वो आपको मिल जाते हैं। And apart from that, whatever the thing that is in news, I always try to put them in a format जहाँ से आपको करंट अफेयर्स के अपडेट्स सारे के सारे मिल जाएं। ओके, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के साथ। और क्वेश्चन नंबर 1 बिल्कुल यूपीएससी पैटर्न पे है, please try to answer the question. देखिए क्वेश्चन नंबर 1 को समझेंगे। इस सारे के सारे जो यू नो ऑप्शंस हैं वो न्यूज़ में है अभी, ठीक है। तो मेरा क्वेश्चन मैंने सेट करा है कि choose the correct option. Option A B C D में से आपको चूज करना है। अब चूज क्या करना है वो देखो, मैं बोल रहा हूँ कि आंध्र प्रदेश में जो ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो किस सिटी में है? वाइजैग में है, पहला पहला पेयर। दूसरा पेयर एल्लूरी सीताराम राजू ध्यान टेम्पल कहाँ है? मोगल्लू, मोगल्लू करके एक जगह है आंध्र प्रदेश में, वहाँ है। तीसरा tribal freedom fighters museum Andhra Pradesh में कहाँ है? लामसंगी, लुमसंगी या लमसंगी जो बोलते हैं इसको। चौथा birth place of Alluri Sitaram Raju Pandrangi, Pandrangi. ये चारों के चारों प्लेसेस न्यूज़ में थे अभी, एक्सट्रीमली न्यूज़ में थे अभी। और मैंने यूपीएससी स्क्रीनशॉट जो मेरा ट्विटर प्रोफाइल है मैंने उस पर दबा के इसके ऊपर क्वेश्चंस करा रखे हैं, सारे स्क्रीनशॉट शेयर कर रखे हैं। तो जो लोग इसको फॉलो करते हैं ना, और जिन्होंने पढ़ा होगा वो हाईलाइटेड पार्ट्स, वो इसको आंसर जरूर करेंगे। और यूपीएससी प्री में इस साल से एक नया पैटर्न सेट करा उन्होंने कि ऐसे चार ऑप्शंस दे देंगे और पूछेंगे only one pair is correct, only two pair is correct, only three pair is correct, all all pairs are correct या ऑल आर करेक्ट। ऑप्शन को ध्यान से सोचिए, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ और आंसर करिए। ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है आंध्र प्रदेश में? वाइजैग में। एलूरी सीताराम ध्यान टेम्पल कहाँ है? मोगल्लू में। ट्राइबल फ्रीडम फाइटर्स म्यूजियम कहाँ है? लमसंगी में। Birth place of Alluri Sitaram Raju Pandrangi. देखिए इसके सारे ऑप्शन सही हैं। ऑप्शन डी इसका आंसर होगा ऑल पेयर्स आर करेक्ट। इसके कटआउट्स आपको शायद दिख नहीं रहे होंगे, पर मैं आपको बता देता हूँ, मैंने अपने स्क्रीनशॉट पे शेयर कर रखा है इसको यूपीएससी स्क्रीनशॉट ट्विटर प्रोफाइल पे, जिस समय प्रधानमंत्री मोदी जी अभी हाल में गए थे और वो अभी आंध्र प्रदेश में थे चार चार JULY को, जब उन्होंने इसका उन्होंने उनको उद्घाटन करा और जो भी चीज़ें हैं वहाँ पे करंट अफेयर्स से रिलेटेड वो सारे उन्होंने वहाँ पे सारी बातें करी थी वहाँ पे। तीस फीट ब्रॉन्ज का स्टैचू उन्होंने अल्लूरी सीताराम राजू का क्या है उसका भी उद्घाटन करा उन्होंने। ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो वाइजैग में है उसकी भी बात करी उन्होंने। बर्थ प्लेस कहाँ है पंडरंगी में, उसकी भी बात करी उन्होंने। लमसंगी में एक उन्होंने फ्रीडम फाइटर्स म्यूजियम के you know establishment की बात करी है, वो भी बात करी उस उन्होंने। एक और ऑप्शन जो था मुगल्लू में अल्लूरी ध्यान सीताराम टेम्पल है, अल्लूरी सीताराम राजू ध्यान टेम्पल है, इसकी भी बात करी उन्होंने। ये चारों प्लेसेस न्यूज़ में थे और बिल्कुल प्रधानमंत्री मोदी जी जब गए थे अभी हाल में उन्होंने बात करी थी, तो ये क्वेश्चन वहाँ से उठाया गया और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखेंगे और बात करेंगे बरूं आने वाले स्लाइड्स में बात करने वाला अल्लूरी सीताराम राजू कौन थे और क्या उनका रोल रहा आंध्र प्रदेश में जो भी है। Amrit Sarovar scheme, Amrit Sarovar scheme is related to which of the following, इसमें से किससे अमृत सरोवर सरोवर स्कीम का संबंध है? आपके ऑप्शन हैं rejuvenation of water bodies across India, पूरे भारत देश में जो वाटर बॉडीज हैं, पॉन्ड्स हैं, नहर हैं, उनके रिजुविनेशन से related. Rejuvenation of dams in Kerala, Kerala में जो डैम्स हैं, इडुक्की डैम जैसे केरला में है, उस तरीके से तमिलनाडु में मुल्ला पेरियार जो डैम है उसकी जो उसकी रिजुविनेशन की बात हुई थी। Rejuvenation of Hirakud dam in Orissa, rejuvenation of Sambhar lake कहाँ, राजस्थान में। देखिए आप वीडियो को पॉज करके जवाब दीजिए। देखिए the right answer is option A, rejuvenation of water bodies across India. पूरे भारत देश में जो आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, पचहत्तर वीक का हमारा है, जो पचहत्तरवीं वर्षगांठ हम इस साल बनाने वाले हैं, उसको ध्यान में रखकर अमृत सरोवर स्कीम तो चौबीस अप्रैल को प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस साल वाटर कंजर्वेशन मिशन लॉन्च करा था। पहला ऑप्शन आपको याद रखना है इस, इस फैक्ट को। अब मैं कहता हूँ ना कि मैं दो सौ तीन सौ फैक्ट्स देता हूँ वीडियोज़ में, ऐसे नहीं बोलता, ये फैक्ट्स हैं। अब इसको क्वेश्चन नहीं बनाना चाहता मैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस दिन लॉन्च किया था वाटर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट। चौबीस अप्रैल आपको याद रखना चाहिए। चौबीस अप्रैल किस लिए फेमस है? नेशनल पंचायती राज डे, इसके लिए भी पता होना चाहिए आपको। Seventy third seventy fourth amendment act आई थी पंचायती राज और म्यूनिसिपालिटी से रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशन की, आपको पता होना चाहिए ये सब चीज़ें, ठीक है, रिलेटेड चीज़ें हैं। अब नेशनल इन्होंने वाटर कंजर्वेशन मिशन चौबीस अप्रैल को लॉन्च करा। इसमें था क्या कि पचहत्तर वाटर बॉडीज हर डिस्ट्रिक्ट में, सारे के सारे स्टेट्स में जो इंडिया में हैं, इंडिया के जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पे उनके पचहत्तर वाटर बॉडीज हैं उन सबको है ना रेजुविनेशन की बात की गई थी। ओवरऑल पचास हज़ार से ज़्यादा वाटर बॉडीज इंडिया में पंद्रह अगस्त 2023 तक भारत सरकार अमृत सरोवर प्रोजेक्ट के अंदर क्या करेगी, आ, उनका रेजुविनेशन करेगी। रेजुविनेशन इन द सेंस कि उनका मैनेजमेंट करा जाएगा अच्छे तरीके से, और वहाँ से जो सिल्ट और जो भी चीज़ें निकलती हैं उसका एन एच ए I use करेगी, national highways authority of India, और रोड्स वगैरह बनाने के लिए। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Overall ministry of rural development का भी इसमें रोल है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे, it's very very important question. Which of the following statement is are not true about Cherun Chenkurinji. अब चेन कुरिंजी क्या है आपको पता होना चाहिए, मैंने इसके यूपीएससी स्क्रीनशॉट पे भी शेयर करा है, न्यूज़पेपर में अगर पढ़ा होगा आपने तो आंसर कर दोगे। कौन सा स्टेटमेंट या स्टेटमेंट सही है या नहीं है, मतलब कौन सा स्टेटमेंट और स्टेटमेंट्स इज और are not true about Chen कुरिंजी। आपके ऑप्शन हैं। Its scientific name is Gluta travancorica. ये बिल्कुल यूपीएससी पैटर्न का पूरा पेपर है, पूरा आज का वीडियो है। Its scientific name is Gluta travancorica. Endemic species of Agast Agasthyamala bio biosphere reserve, Agasthyamala biosphere reserve का ये पार्ट है। Very susceptible to climate change, ये ऑप्शन है कि जो चेन कुरुंजी है बहुत ही ज़्यादा क्लाइमेट चेंज को लेके ससेप्टेबल इन द सेंस कि बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होता है क्लाइमेट चेंज से। Kerala forest department has launched save Chenkurinji. अब ये चारों ऑप्शंस में कौन से ऑप्शन गलत है? देखिए इसमें राइट आंसर के पीछे मत भागिए आप, ये चारों के चारों ऑप्शन सही हैं, ठीक है, चारों ही चारों ऑप्शन सही हैं। उसके ऊपर बात करने से पहले I would request everybody to please follow UPSC screenshot Twitter profile, जहाँ पे आपको डेली करंट अफेयर्स मिल जाएंगे। और अगर आप इसको फॉलो करोगे ना तभी मेरे वीडियोस के आंसर्स कर पाओगे। और I am I am saying you very confidently, next year UPSC pre और नेक्स्ट इस साल यूपीएससी मेंस आपको क्वेश्चंस मिले मेरे यूपीएससी स्क्रीनशॉट्स के प्रोफाइल से मिलेंगे, मैं बता दे रहा हूँ आपको। न्यूज़पेपर पीआईबी वर्ल्ड में जो हो रहा है, दुनिया में जो हो रहा है, उसके बियॉन्ड यूपीएससी कुछ पूछती नहीं, और वो सारी चीज़ें मैं इस पर कराता हूँ आर्टिकल्स के फॉर्म में। पढ़ लेना आप इसको यूपीएससी स्क्रीनशॉट पे जाकर, आपको बहुत मज़ा आएगा। और कई सारे एमसीक्यूज मैं वहाँ भी कराता हूँ, पर जो एमसीक्यूज मैं कराता हूँ मोस्टली वो BPSC farewell Telegram channel पे कराता हूँ। एक हज़ार बत्तीसवां कल कराया था या तैंतीसवां शायद मैंने। So please follow both the links, जिसके आपको डिस्क्रिप्शन में और इसमें क्या नाम है कमेंट बॉक्स में पिन कर देता हूँ मैं, आपको वहाँ से भी मिल जाएगा। देखिए द राइट आंसर मैंने बोला था चारों हैं। चेन कुरुंजी क्या है बेसिकली? चेन कुरुंजी अभी न्यूज़ में था, एक तरीके की स्पेसी जो ट्री स्पेसी है वो बहुत ही ज़्यादा केरला में जो सेंटोरिनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहाँ पाई जाती है। ये आपको ये याद रखना है कि सेन कहाँ है? केरला में, फैक्ट नंबर वन। दूसरा, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? ग्लूटा ट्रेवनकोरिका। तीसरा तीसरा ऑप्शन क्या है? अगस्त्यमाला बायोस्फीयर रिजर्व जो है वहाँ पे इंडेमिक स्पीसी, कल मैंने बताया था इंडेमिक स्पीसी क्या होता है, उस रीजन में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, मोस्टली उसी रीजन में पाया जाता है। ऐसा नहीं कि दूसरे रीजन में पाया नहीं जाएगा, पर मोस्टली उसी रीजन में पाया जाता है, केरला के अगस्त्यमाला बायोस्फीयर रिजर्व में। चौथा, ये belonging to the Anacardiaceae family, एक इस पूरी की पूरी जीनस है ना, एक स्पेसी होता है, एक फैमिली होती है, तो एनकार्डिसेई फैमिली से बिलोंग करता है ये। अब ये न्यूज़ में क्यों है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से जो ट्रीज हैं बहुत ज़्यादा इंपैक्ट हो रहे हैं। एक ऑप्शन ये भी था ससेप्टेबल टू क्लाइमेट चेंज, आपको पता होना चाहिए। चौथा ऑप्शन था कि ये बहुत ही ज़्यादा मतलब इसको इसको सेव करने के लिए जो केरला का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने सेव कुरुन सेन कुरुनी जी करके एक स्कीम लॉन्च करा है, एक तरीके का उन्होंने मूवमेंट लॉन्च करा है कि किस तरीके से सेव करेंगे। इसकी बहुत ही ज़्यादा मेडिसिनल यूजेज हैं, आपको ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। और सोला फॉरेस्ट जो है नियर पोनमुडी वहाँ पे केरला में, वहाँ पे भी ये पाया जाता है। सो ओवरऑल इतने सारे फैक्ट्स, रीज़न क्या है कि क्लाइमेट चेंज की, इसकी देखो क्लाइमेट चेंज से कोई इंपैक्ट तो होने के लिए सारी चीज़ें इंपैक्ट होती है, पर उसका कितने जल्दी रिकवर कर पाता है वो भी इंपॉर्टेंट है। पर इसमें प्रॉब्लम क्या है कि चेन कुरुंजी ट्री फॉरेस्ट की जो रीजनरेशन कैपेसिटी वो बहुत ही कम है, बहुत ही लो रीजनरेशन कैपेसिटी है। इसके वजह से अपने हाई लेवल पे रीजनरेशन नहीं कर पाती और उसके वजह से क्या होता है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से इसे बहुत इंपैक्ट होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ जाएंगे। मर्रम सॉइल न्यूज़ में था, किस तरह का सॉइल, इसको और क्या बोलते हैं? आपके ऑप्शन हैं black soil, laterite soil, peaty soil, none of the above.
देखिए the right answer is laterite soil. ये न्यूज़ में क्यों था? उड़ीसा की एक महिला है, उनके ऊपर एक फॉरेस्ट का नाम दिया गया है, जिसमें एक हाईलाइटेड पार्ट, सेकंड वाला हाईलाइटेड पार्ट को देखें कि the land has murrum soil, a type of laterite soil. जिस सॉइल में, जिस फॉरेस्ट एरिया में, जिस भी एरिया में काम करती हैं बेसिकली जो सरोजनी मोहन मोहनता हैं, उसके उससे रिलेटेड उस क्षेत्र को जो बेसिकली जिस रीजन में काम करते हैं वहाँ पे लेटेराइट सॉइल बोलते हैं इसको, या फिर आप इसको मर्रम सॉइल भी बोल सकते हैं लोकल लैंग्वेज में, ठीक है। बोनाई रीजन में काम करती हैं, बोनाई क्षेत्र में बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। बोनाई एक तरीके का भुवनेश्वर साइड में है, एक तरीके का माइनिंग अफेक्टेड रीजन है, माइनिंग वगैरह उस रीजन में काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे, Ijai river flows from which of the following state. Ijai river किस राज्य से गुजरते हैं या किस राज्य से फ्लो होता है या किस राज्य में फ्लो होता है? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, तेलंगाना, मणिपुर। यूपीएससी स्क्रीनशॉट को जिसने फॉलो करा वो आंसर कर देगा तुरंत। देखिए the right answer is Manipur. Manipur news में क्यों था? अभी एक लैंडस्लाइड की वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा टेरिटोरियल आर्मी कैंप में बहुत ज़्यादा लोगों की मौत हुई, आसपास क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा लोग, लोगों को मतलब बहुत ज़्यादा इंपैक्ट हुआ है एक लैंडस्लाइड की वजह से, और काफ़ी समय से ये इजई रिवर न्यूज़ में रही है, ठीक है। 2018 में भी इसके ऊपर एक आर्टिकल आया था, 19 में भी एक आर्टिकल आया था पोल्यूशन से रिलेटेड, क्योंकि आसपास जो माइनिंग हो रहा है, लैंडस्लाइड ऐसे ही नहीं होता, लैंडस्लाइड के लिए प्रेशर पड़ता है बहुत ज़्यादा, माइनिंग्स हो रहे हैं, डेवलपमेंट क्षेत्र बहुत, डेवलपमेंट एरियाज बहुत, देखो नॉर्थ ईस्ट और वेस्टर्न घाट्स और हिमालयन रीजन बहुत ही ज़्यादा हिमा उसके वजह से क्या नाम है डेवलपमेंट की और बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्टफुल हो जाते हैं तुरंत डेवलपमेंट करोगे तो। जैसे चार धाम यात्रा हम करने वाले, चार धाम प्रोजेक्ट हमारा चल रहा है, उसका नेगेटिव इंपैक्ट हमें देखने को मिलेगा। केरला में हमें मिला, वेस्टर्न घाट्स में हमने डेवलपमेंट्स करे, देखे कितनी बाढ़ आई थी, चेन्नई में बाढ़ आई थी काफ़ी ज़्यादा। सो कई सारे क्षेत्र ऐसे होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपैक्ट हो जाते हैं किसी तरीके के डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ से। तो केरला में जो इजई रिवर फ्लो करती है उसको, उसको ब्लॉक, वो एक तरीके से ब्लॉक हो गई पूरी की पूरी, उसकी वजह से लैंडस्लाइड आया, क्लाइमेट चेंज की वजह से इंपैक्ट हो रहा है, डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा चल रही हैं उधर, रेलवेज़ का और भी रोड्स का बहुत ही ज़्यादा चल रहा है। तो उससे रिलेटेड हिंदू में आर्टिकल आया था, उसी में बात की गई थी, बेकअप कॉल करके एक आर्टिकल आया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे, देखिए फिर से अल्लूरी सीताराम राजू का क्वेश्चन आ गया। रंप, आप मान के चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट ईयर का क्वेश्चन बिल भी, चाहे C A P F C D S किसी भी क्वेश्चन में एग्जाम में देखो पूछेंगे, ठीक है, या एस एस सी में पूछ सकते हैं। रंपा रेबेलियन और मन्यम रेबेलियन इसको बोलते हैं, मन्यम रेबेलियन भी बोलते हैं, रंपा रेबेलियन भी बोलते हैं। Under the leadership of Alluri Sitaram Raju took place in 1992 in which of the following region of India. जो 1922 में जो हुआ ये किस क्षेत्र में हुआ? आपके ऑप्शन है गुजरात, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु। आई होप आपको पता होगा answer. The right answer is Andhra Pradesh. देखिए अल्लूरी सीताराम राजू का कैंपेन मैंने आपको बोला, अभी प्रधानमंत्री मोदी जी गए थे, काफ़ी सारी बातचीत हुई, इनकी सौवीं वर्षगांठ है, एक सौ पच्चीसवीं वर्षगांठ है, I am sorry. और इस साल पूरे मतलब लगातार हम मनाने, इनका जो सेलिब्रेशन है वो करने वाले हैं पूरे साल। और 1922 में इन्होंने रंपा रेबेलियन लॉन्च करा था आंध्र प्रदेश में ट्राइबल रिवोल्ट्स, ट्राइबल राइट्स को लेकर और फॉरेस्ट राइट्स को लेकर। एक फॉरेस्ट एक्ट थी 1884 में ब्रिटिशर्स में, उसमें इन्होंने मद्रास एक्ट थी, मद्रास नेटिव फॉरेस्ट एक्ट, उससे इन्होंने बहुत सारे राइट्स छीन लिए थे उस क्षेत्र में ट्राइबल्स लोगों को, तो उससे रिलेटेड इन्होंने रंपा रेबेलियन लॉन्च करा था। बहुत सारे कोल है, फिर उन्होंने कोर्ट, बहुत सारे और रिवेलियंस आपको मिल जाएंगे। फिर इधर कोलीज हैं, there are so many tribal revolt, Santhal है, हो हैं, बहुत सारे रिवोल्ट्स हैं जो आपको ईस्टर्न इंडिया में और इधर आंध्र प्रदेश क्षेत्र में मिलेंगे, आदिवासी क्षेत्र में इधर ज़्यादा इधर इधर रहते हैं ना, इस वजह से बहुत ज़्यादा रिवेलियंस इधर मिले हैं, हम देखने को मिलते हैं। Question number 7, I just also asked in the first question that Tribal Research Institute has been set up in which of the following city of Andhra Pradesh. आपके ऑप्शन हैं Vijayawada, Guntur, Amaravati, none of the above. देखिए the right answer is none of the above, क्योंकि वाइजैग में है ये, ठीक है। मैंने आपसे पहले क्वेश्चन में बात कर ली है कि वाइजैग में विशाखापट्टनम में प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसके ऊपर बात करी थी। आंध्र प्रदेश में कहाँ है? वाइजैग में। क्वेश्चन नंबर 8 को देखेंगे और very important question that which of the following industry of Australia is under extreme attack due to increasing number of varroa mite. अब ये वेरोआ माइट क्या है जो भी है उसके बारे में बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। वेरोआ माइट क्या है, उसके इंक्रीजिंग नंबर से ऑस्ट्रेलिया की कौन सी इंडस्ट्री जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम अंडर अटैक में है। आपके ऑप्शन है honey industry, dairy industry, fishing industry, mining industry. ये यूपीएससी लेवल का क्वेश्चन है भैया, ठीक है। Honey industry, dairy industry, fishing industry, mining industry. देखिए the right answer is honey industry. The Indian Express में एक आर्टिकल आई थी, सारे क्वेश्चन यूपीएससी स्क्रीनशॉट पे मैंने फॉलो करवा रखे हैं आपसे, सारे के सारे स्क्रीनशॉट शेयर कर रखे हैं मैंने आपको। अगर आपको पढ़, आप पढ़ते होगे वहाँ पे ना तभी आंसर कर पाओगे इसको, वरना ऐसे तो न्यूज़पेपर बिना पढ़े आप आंसर नहीं कर पाओगे। ये मैं इस तरह का क्वेश्चन कराता ही नहीं कि कुछ रिसेंट अपॉइंटमेंट से उठाकर दे दिया और 10-20 क्वेश्चन करा दिए और दबा के क्वेश्चन आ गए। यूपीएससी के क्वेश्चन ऐसे नहीं आते, जो मैं करवा रहा हूँ ऐसे आएंगे, ऐसे ही आते हैं। आप पेपर उठाकर देख लो, समझ में आ जाएगा आपको। कोई भी आर्टिकल उठाकर देख लो, न्यूज़पेपर से बाहर नहीं रहा है कभी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन। देखिए हनी इंडस्ट्री को बचाने के लिए ऑस्ट्रेलिया जो है वो वाइपिंग आउट क्या कर रहा है, वी कर रहा है। और ये वेरोआ माइट एक तरीके की स्पेसी है जो बेसिकली अगर ऑस्ट्रेलिया में आ गई तो बी इंडस्ट्री जो हनी इंडस्ट्री है उनकी उसकी बर्बाद करके रख देगी। और ऑस्ट्रेलिया एकमात्र ऐसा देश है दुनिया में, one of the major honey producing country है जो वेरोआ माइट जो इंडेमिक जो एक्सट्रीम है या इन्वेजिव स्पेसी बोलते हैं बेसिकली, वो इनको इम्पैक्ट नहीं करता बेसिकली। वैसे दुनिया में बहुत ज़्यादा हनी इंडस्ट्रीज़ को वेरोआ माइट ने इम्पैक्ट करा है, पर ये जो है ऑस्ट्रेलिया वहाँ पे तक इम्पैक्ट नहीं करे, पर धीरे धीरे वहाँ भी पहुँच गए हैं, ठीक है। जो माइट्स होते हैं बेसिकली रेडिश ब्राउन होते हैं and about the size of a sesame seed can spread from bee to bee and through bee keeping equipments including combs that have been extracted. अगर इनको काफ़ी समय के लिए छोड़ दिया गया तो वाइप आउट कर देंगे पूरी की पूरी बी इंडस्ट्री को। बिलियंस ऑफ डॉलर्स का क्या हो सकता है, नुकसान हो सकता है वेरोआ माइट के वजह से, ये आपको पता होना चाहिए।
Question number nine is very important that Nongkhai Kellem Wildlife Sanctuary is located in which of the following state of India? Nongkhai Kellem Wildlife Sanctuary Bharat के किस राज्य में है? आपके ऑप्शन है नागालैंड, मेघालय, सिक्किम, तेलंगाना। नागालैंड, मेघालय, सिक्किम, तेलंगाना। देखिए the right answer is Meghalaya. अब ये न्यूज़ में क्यों था कि new species of bamboo dwelling bat जो है वो कहाँ पाया पाया गया है मेघालय में। सिर्फ अभी इतना याद कर लो कि नोंगखाई केल्लम कहाँ है, इसके ऊपर एक और क्वेश्चन मैं जब दूंगा नेक्स्ट टाइम तो नेक्स्ट स्लाइड में मैं इसके ऊपर बात कर लूँगा। इस स्पेसी में एक दो तीन चीज़ें और है जिसके ऊपर मैं क्वेश्चन बनाने से बच रहा हूँ, ताकि मैं चाह रहा हूँ सिर्फ स्लाइड्स में आपको उसके ऊपर जितनी इंपॉर्टेंट नॉलेज है वो मैं आपको दे दूँ, क्योंकि उससे क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। कुछ स्पेसीज पर हमने ऐड करा है फ्लोरा, अपना टोटल फ्लोरा की जो लिस्ट है उसमें उससे भी क्वेश्चन आएंगे, इस, इस पर्टिकुलर थिंग से भी क्वेश्चन आएगा जिसके ऊपर मैं बात करूँगा थोड़ा डिटेल में। बस अभी के लिए याद करूँ नोंगखाई केल्लम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है, अ, अ, मेघालय में, और कौन सी बैम्बू ड्वेलिंग बैट फाउंड हुई, इसके ऊपर मैं बात किसी और स्लाइड में करूंगा डिटेल में। Question number ten very important that who among the following is appointed as new chief of the F A T F. F A T F क्या है? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, आपको पता होगा, अ, जो वॉच डॉग रखती है, जो भी टेरर फाइनेंसिंग होती है जिसमें ग्रे लिस्ट में होता है, ब्लैक लिस्ट में, ब्लैक लिस्ट में दो country, North America, North America, North Korea और कौन सी ईरान, और ग्रे लिस्ट में कौन सी यूएई चली गई है, अभी टर्की था कुछ समय तक, शायद टर्की अभी भी है, पाकिस्तान अपना, ठीक है। ये सारे देश कहाँ हैं अपना वहाँ पे क्या ग्रे लिस्ट में। तो एफ ए टी एफ बेसिकली काम क्या करती है कि जो दुनिया में टेरर फाइनेंसिंग हो रही है उन्हें रोकती है। और इसके अभी हेड किसे बनाया गया, चीफ किसे बनाया गया? आपके ऑप्शन हैं doctor Marcus Pleyer, T Raja Kumar, Vivek Gagneja, Ruchira Kamboj. देखिए the right answer is T Raja Kumar. Doctor Marcus Pleyer former हैं जिनको हटाकर अभी रिप्लेस करा है टी राजा कुमार ने। विवेक गगनेजा कोई नहीं है, टी राजा कुमार उनके जगह चले गए। रुचिरा कंबोज यूनाइटेड नेशन में भारत की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव, मैंने जून के CURRENT AFFAIRS के पार्ट वन में बात करी थी। तो this was all about the video. T Raja Kumar Singapore के रहने वाले, इंडियन ओरिजिन के हैं, सिंगापुर में पुलिस फोर्स में रह चुके हैं, होम अफेयर्स मिनिस्ट्री में रह चुके हैं वहाँ पे। So thanks for watching, keep watching the video and if you love the content please like the video, subscribe the channel and share with your friends, and please do subscribe with the channel as well because it's very very important for your support. Thank you, thank you so much.